तो आज हम टेचर वही है, आप शाइद मुझे पिछानते हो, आइम अब्दरिशीद फ्राम बारमुला, तो हम मैथ का टॉपिक जो है लेकर आये हैं, आज बहुत आप ब्यूटिफुल टॉपिक है, थोड़ा सा आपको ध्यान लेना है। तो इर्थ क्लास में ये टॉपिक है, टीवन का, Comparing Quantities जो मने उपर लिखा हुआ है, तो इस टर्म से ही, इस वोड़ से हमें पता चलता है कि करना क्या है, इस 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 कि दो चीज़ें, कोई भी दो चीज़ें, तीन चीज़ें, दस चीज़ें, हजार चीज़ें ह हमारे पास है, इसके लिए कंडिशन है, कंपेर जब आपको हम समझाएंगे, तो कंडिशन ये है कि कम से कम, at least you must have to same things, same kind of, तो आईसी चीज़ें, जो एक ही किसम के हो सकती है, तो उसमें कौन लंबा, कौन चोड़ा, उससे हमारा मतलब नहीं हुए, तो कंपेर करना हमें, लेकिन आप तब तक compare नहीं कर पाते हैं, जब तक आपके पास कम से कम minimum दो चीज़े होनी चाहिए, जैसे मेरे पास एक bottle है, तो अगर मैं आप, आपसे question करता हूं, बचे, मुझे बताए, क्या ये बड़ी है क्यों चोटी है, में भी बहुत सारे student ऐसे होंगे, जो इसका answer कह क요 आपके हैाँ, जो कि सारी से क्यों चाहिए, में भी किसी student के दिमाग में य coop है आइडिया हो कि नहीं सारी बढ़ी नहीं है, ये छोटी है, तो इसलिए confusion होगया, अब हम 21 कन्कुलूजिन पे पहुंचेंगे कि भड़ है कि छोटी है, हम तब तक किसी कन्कुलूजिन पह न तो अब आपका आंसर होगा कि सर यह बड़ी है और यह छोटी है, तो कैसे बड़ी और छोटी का कैसे पता है चलता आपको, actually what you are doing, you are comparing your heights, बड़ी है और छोटी है का मतलब है कि यह जो है इसकी हाइड जो यह वाली बोटल है, इसकी हाइड जो है इसके मकाबले में, in comparing you with this bottle, इसकी comparison में इसकी हाइड जादा है और इसकी हाइड छोटी है, इसलिए यहीं से पता चला कि वोई छोटी बड़ी तब तक नहीं कह सकते हम, बारी या हलका तब तक नहीं कह सकते हम, जब तक हम कम से कम लीज़ दो चीज़ों को हम क्या कंपेर करें, तो कंपेर यह देखिया आप अराम से कि इस चीज़ को हम आप हाइक स्टूडेंट का जो आपके देख रहा है, तो उसका एकदम आंसर दिमाग में दोड़ी का अभी, कि सर यह वाली बोटल बड़ी है और यह वाली बोटी छोड़ता है, अब बात यह है कि यह बड़ी होगी और यह छोटी होगी, क्या ऐसा कंडिशनल भी हमारे पास है, कि यह यहां के मकावले में मैंने देखा तो यह आपके कहा सर यह बड़ी है, तो मैं भी मानता हूँ, लेकिन यह चीज़े कि यह पर्मिन्ट नहीं है, कि मतलब अगर इससे बड़ी और एक बोटल खड़ा कर दो मैं, तो यह छोटी बड़ी, तो यह सब डिपेंट करता है, कि आप दो चीज़ें कैसे क मुझे बड़ी है, काफी जगह है इसके अंदर, छोटी है तो जगह भी छोटी है, इसमें कम पानी आजाएगा, और इसमें ज्यादा पानी आएगा, आप घर में भी कह सकते हैं, एक छोटी बोटल इसके फुल बरो और इसमें डालते रहो, आप देखो कि जब अपने फुल बोटल इसमें पावर आउट किया, इसमें डाल दिया, तो मुझे लग रहा आदी बोटल से भी कम आ जागा, इसका मतलब है कि इसके वाल्यूम के मुकाबले में बहुत कम है, तो यह होता है कि कमपेरिजन हम कैसे करें, तो कमपेरिजन के लिए फिर भी में दो रहता हूँ क थोड़ा सा ध्यान काफी देना है, तो आज हम अलग सी कलास करते हैं, आपको बोड़ा मज़ा आ जाएगा, कमपेर के लिए कम से कम जो मैंने बोला है, मिनिमम दो चीजे होने ज्यादे भी हो सकता है, अगर मेरे पास पांच-छे बोटले होंगी, में भी उसमें हम कह सकते है कि सबसे छोटी है, उससे बड़ी है, उससे बड़ी हो और सबसे बड़ी है, यहाँ पर मैं खाली दो बोटले का कमपेर कर रहा हूं तो जहां कन कुलूजन पर हम पहुंच गए, तो क्या कि हमने हाइट उसको कमपेर किया, अब देखे मेरे पास और चीज़ है, यह दो ज्याद है, इसके मकाबले में, इसकी लेंगत और इसकी लेंगत जाएट करते हैं तो इसकी ज्यादा और इसकी कम. वदिग हम देखेंगे, आई सब अगर इसको कि आपके देखी लीजिए ये और ये मुझे लग रहा है कि आप फट से कंक्लूजन पर आ जाएंगे कि सर ये ज़्यादा लंबी है लेंगत इसकी ज़्यादा है एज कंपियर तो दिसमन और आप देख भी सकते हैं कि अगर इसकी लंबाई के ऊपर में डालता हूं फिर भी देखो इसक मतलब ये लंबी है और ये छोटी है तभी हम कर पाएंगे और तभी हम कंक्लूजन पर पहुंचे है तभी हम किसी का नाम छोटा और बड़ा दे सकते हैं जब आप दो चीजों को अट लिस्ट कम से कम दो चीजों को आप क्या करें कर सकते हैं इसी तरह ये लंबी थी अभी और यह चोटी, अब मेरे पर और एक डेरी है, अब देख लिजिए अब इन दों को compare कर लाँ, अब ये पहले वाले case में फिर दिखाता है, पहले वाले case में आप ने की conclusion पर पहुचे, सर ये लंबी है और ये जो छोटी है इसे अब इसी लंबी वाले को हम और एक डायरी से कंपीर करते हैं और आप देखते हैं कि अगर इस पर उरलेप हो जाए तो बराबर है लेकिन फिर भी इस चीज का भजता है अब ये पहले कंडिशन में लंबी थी आप ये छोटी होगी इ अबी की क्लास में जो आपको चीजें दिखाई यहां पर ठीक है कौन सा छोटा और कौन सा बढ़ा है लेकिन ये पर्मेंटली नहीं है हो सिकते कल में और एक चीज इस लंबी से भी एक बड़ी सी डायरी लाता हूं उसको कंपेर करके वह लंबी हो गई और ये छोटी हो जा आते हैं जैसे quarter little shape में ले लेता हूं circle है अलग से और square है हमारे पास hexagonal है, pentagonal है, बहुट सारी geometrical shapes में हम ले सकते हैं अगर मेरी पात दू और for example ये एक rectangle है और ये दूसरी rectangle है, क्या आप compare कर सकते हैं इसकी लंगत देखो, हाँ आप कह सकते हैं सर इसकी लंगत ज्यादा है और इसकी लंगत कम है, अब यहां तक तो इन दो case में ये दो cases जो है, इस दो case में this is longer and this is shorter, अब क्या है कि अगर और एक rectangle में लगता हूं, इतने compare करता हूं two or third को, आप इसका नाम shorter पड़ा और इसका नाम longer पड़ा, तो ये depend करता है कि आप कितनी quantities को और किस चीज को आप compare करते हैं, तो मुझे लगता है कि आपको समझाया होगा, दो bottle's का किसा था हमारे पास, diary जो हमने आपको बताई उनकी लंगत से और आपको यहां भ तो ये कम से कम मुझे लगता है कि जो comparing का मसला है, जो comparing का word हमने लिखा यहां पर तो ये आपको अच्छी तरह समझाया होगा कि किसी भी दो चीज को compare करना, तो सबसे अच्छी और important चीज जो आपने याद रखनी है, ratios के लिए, ratios के लिए आपके पास, मानने ये दो ही चीज हमारे पास है, दो चीज़ें को compare करते हैं, अभी ज्यादा उलिज दे नहीं है, चार और पांच छे चीज़ें को compare करें, दो चीज़ें का comparison हो गया तो आप 10 चीज़ें का compare खुद कर सकते हैं, तो इसलिए ध्यान देना है, थोड़ा सा, ये basics है, ये हो गया आपका तो फिर को आप compare कर सकते हैं, जो मैंने आपको अभी समझा कि, बोटल और वो चीज़ हमने diary लिखाई हैं, दो अलग चीज़ें, लेकिन हमने compare क्या कर रहे हैं, हम इनके weight compare कर रहे हैं, और weight का unit इसका भी वही है और उसका भी वही है, यानि कि हम weight के units हैं, उसको compare कर रहे हैं, अब नाम अलग हैं, नाम को हम compare नहीं करते हैं, कि वह बोटल है और वो diary आपके पास, इनकी मुक्तिलिफ शेकल है, फिग्वेर ये different शेकल किया है, और वो different शेकल किया, लेकिन बात है, एक common चीज़ हमने उठाई है, दोनु में से, उसका भी weight check किया, इसका भी weight check किया, और फिर देख कौन सा unit हमने compare इन दोनों में किया और फिर ratio बना, तो यहाँ पर definitely एक same kind की होनी चाहिए, और same unit का होना चाहिए, same unit, same unit, जांकियो आप जैसे मैंने अभी weight का किया, जैसे मैंने same unit में इसका और इसका आपको पताए एक कसा कहानी इसकी, कि वह इसकी उंचाई और इसकी उंच बोटन को नहीं कर रहे हैं, actually हम किस को कर रहे हैं, हम high test को compare करते हैं, तो इसलिए वहाँ भी हम एक ratio बना पाएंगे, तो ratios के लिए हम देखते हैं क्या होगा, ratios के लिए हम चीजों को compare करें, यह दो भी हो सकते हैं, दो से ज़्यादा भी हो सकती हैं, तो उनको कैसे compare किया जात यह पैसु का मसला हम देखिए, आप कंपियर करना है, पहली बात आपके दिमाग में दोड़ी होगी इसका आंसर वो यह होगा सर, 7 रुपीज ज्यादा और 5 रुपया कम है, ठीक है, ज्यादा और कम का मतलब आप इसका वैल्यू कंपियर करते हो, 7 रुपय का वैल्यू ज्यादा है, तो इसके पास 2 रुपया कम है, यह भी कंपियरिजन है, किसके पास ज्यादा पैसा और किसके पास कम पैसा है, आप यहाँ पे वैल्यू को कंपियर करते हो, इसको कंपियर कर रहे हैं, तो पैसे की शकल इसलिए देता हो, ताकि आपके दिमाग में फट से बैठ उसके पास दो ज़्यादा इसके पास दो कम हैं. For example, मेरे पास पांच आपके पास दस. यहां और एक सैनेस जवलाप होती है. एक सैनेस तो यह है इसमें दो-तीन आप कंपेर्स कर सकते हैं. एक कंपेर्स यह है कि जो आपका पहला ही दिमाग में आंसर आया होगा क्या आप मुझे कैसे ही तेंगे सर आपके पास ज्यादा पैसा या कम पैसा है, 400 रुपीज का नोड मैं आपको दिखा रहा हूँ. नहीं जब तक न आप अपने जेब से पैसा निकालगे और कहो कि कि सर मेरे पास कितना और आपके पास कितना फिर वैलू को हम देखते हैं, सर आपके पास 500 रुपी निकले, मेरे पास 200 रुपी निकले, इसका comparison कर रहे हैं. मेरे पास अब आप कह सकते हैं, सर आपके पास ज़्यादा पैसा और मेरे पास कम पैसा है. इसी तरह यहां भी आप, अब दूसरा situation इसको फिर compare कैसे करते हैं, compare यह है, अगर हम देखें तो बड़ा आप यह भी कह सकते हैं, अगर यह 5 है तो यह 10 है, मान लिजी यह बंदा A हमारे पास है और यह B है, A और B का हम पैसा compare, value compare करते हैं, इसकी पास 5 रुपया इसकी पास 10 र twice as A है, तो मुझे बताइए, इसके दास इसके पांच, इसका मजब इसके डबल है ना, twice as a means double, इसके पास डबल है तो इसके पास कितना, अगर मैं आप उल्टा question आपके पास जाता हूं, A पर जाता हूं, B ने कहा मेरे पास A से दुगना है, डबल है, अब A की बार यह तो A क चुरल ही कहेगा कि मेरे पास B से half है, कम है, यही तो ratio है, यही तो comparison है, देखते हम कैसे आप ratio बनाते हैं, तो ratio यही है कि जो हमने अभी तक देखा कि हमने दो quantities को या दो से ज़्यादा quantities को जब compare करते हैं तो ratio बनता है, यहां आपने देखा यहां पर जैसे मैंने 5 और 10 कि difference जो है, value की difference है, that is rupees 5, this also a comparison, यह भी तो compare है, लेकिन compare के साथ हमने ratios पे जाना है, तो ratio subtraction में नहीं होता है, बिलकि ratios क्या होता है, when we put these integers into division form, for example, यह A था आपके पास, और यह बड़ा आपके पास B है, अब ratio बनाते हैं, ratio mean is comparison, जैसे आपको subtraction में समझाया है, हमने 10 minus 5 is 5, आप ratio है, ratio का यह है, ratio का मतलद है कि इसको division form में लिख दो आप, ratio in division form, तो division form कैसे करते हैं, अगर मैंने लिखा A by B, division ही तो है, जैसे आप 2 by 5 करते हैं, division है जैसे आप 7 by 3 करते हो, division है, यहाँ पर division form है, यह division form को हम ratio बनाते हैं, यह तो ratio हो गया, आप कैसे करते हैं, वो आपक अभी हम पढ़ेंगे इसको, A के पास कितना है, हम क्या करते है, ratio of A is to B with respect to B, A कहानी है, A का active role है, A कह रहा है कि देखता हूं, में A और B के साथ कैसी relationship है, ratios के बारे में, A के पास बिड़ा कितना आपके पास पांच रुपिया था, और divided by इसके पास 10 रुपीज है, तो ratio में क्या चीज़ है, एक fraction भी तो क्यालाता है, आप भी 5 पर 10 भी, एक fraction को परेशा नहीं है, लेकि fraction को aside रखने में हम ratios की बात करते है, ratios में क्या होता है, कि जो भी आपके पास क कोई भी इस फॉर्म में आता है, उसको सब से simplest फॉर्म में डाल दो, fraction इसको रख सकते हैं, रखो कोई परेशा नहीं लिए, लेकिन जब हम ratio की बात है, तो हमारे पास एक नहीं चीज आ जाती है, नहीं चीज क्या आई, तो इसको अगर हम cancellation करेंगे, HCF या GCD जो आप कहते है हैं कि highest factor common ले लेते हैं, जैसे आप साधारन सा आप करते हो कि इसमें cancellation जैसे 5 का table पड़ा, 5 1 is 5 2, this is 1 by 2, अब बड़ा मसला ये है, हमने चीजों को समझना है, for example, मैंने आपको अभी पैसा दिखा है, तो आप समझ गए तो आप समझ गए 500 रुपया का note है, ठीक है, कहानी ख मतलब क्या हो और ये ratio क्यों जरूरी है, हम देखते हैं उसके लिए हम थोड़ा सा करते हैं, यहां पर, दिखें वचे, 1 by 2 को आगर हम fraction में देखें, in terms of fraction, ये देखो बड़ा fraction में और ये ratio में, अब बस इस चीज को समझो, ये difference एक दिखाएगा, आपको दोनी चीजे हल हो fraction अलग चीज है, और इन में माने भी अलग चीज है, मेरे पास 1 by 2 है, जो मेरे पास अभी आया 1 by 2, अब 1 by 2 को देखें, किया fraction का मसला भी हो ही है, कि इसकी meaning fraction के context में भी ही है, कि इसका meaning ratio में होई है, हम वो देखते हैं, अगर fraction देखें, तो बड़ा fraction में आप क्या करते है, 1 1 by 2 मेरे पास है, a fraction में, in case of a fraction. तो 1 by 2 का मतलब है, आपने प्रिविस क्लासे में, 50 क्लासे ही आपके पास fractions है, simple सा मैंने बता है, मैंने वो बड़ा, अभी डालन नहीं कि fraction बढ़ी है कि भी समझने में थोड़ टाइम लगेगा, mean is 1 by 2, simple सा है बड़ा, अगर आपके पास 2 हिसे हैं, एक का shared किया हुआ है, इसका मतलब क्या है, 2 equal है, 2 equal बराबर 2 हिसे हैं, 2 में से 1 आपने पगड़ा है, तो ये कहता है कि 2 हिसे तो थे आपके बराबर, उसमें से आप एक हिसा सेलेक्ट करते हो, fraction में 1 by 2 का मतलब ये है कि पूरे whole का, इसको तो पूरा whole हि कहता है न, जो 5th class में आपने पड़ा है, this is whole, दो पार्टल बने, उसमें से एक part आप ड्रैग करते हो, एक part आउट करते हो, तो मुझे बताए, 1 by 2, 1 by 2, मतलब आदा ये, आदा ये, तो जब आप 1 by 2 fraction लेटे हो, इसका मतलब है, जो आपके पास whole एक था, उसमें ये रिप्रिजेंट करता है, आदे को, half-half, ये fraction में, fraction में अगर इसका माने देखा जाए, तो ये direct हमें पता चलता है, this is half of some whole, whole कुछ भी हो सकता है, आप रोटी कर में इसका लेते हो तो बिड़ा half कर लो, means half-up, आपके पास चॉकलेट्स आएंगे, दो बाई या दो बहने आप बैटी भी हैं, तो half-up कर लो, इसका मतलब half-up कर रहे हैं, अब जब हम ratios के, उसमें हम इसको डालेंगे, सांचे में डालें इनका है, फ्रेक्शन में समझा, one by two means simply half, दस रुपे हैं, दस का half, पॉंच रुप, आपके पास 20 चीज़ हैं, 20 का half कर लो, means half, ratio में जो हम देखेंगे, वही one by two में इनका है, तो one by two आप half नहीं है, बटा, बिलके one by two अलग एक कहानी है, वो क्या है, मान लीजिए आपके प आपकी sister इसको खाना चाती है, दो में बाटना है, बाटने हैं, यहां माने है, यह दूसरा जो बदलता है, माने इसका और इसका fraction से लेकर है, जब हम इदर आएंगे, रेक्शन में, तो मीनिंग बदल जाती है, यहां पे half, खत्म, और यहां पे कहानी जो है, यहां पे इस य form में डालते हैं, one by two के form है, that is simply one by two, or you can write one is to two, यह ratio का असली शेकल है, कि हम इसको कैसे compare करते है, तो एक हिससे को हम दो हिससे के साथ compare करते है, एक chocolate और दो बच्चे खाने वाले, यहां पर दूसरी चीज़ है, अगर आपके पास एक रोटी, इसका मतलब है आजा आजा आप यहां पर वो चीज़ नहीं, यहां पर दो अलग चीज़ है, यहां पर एक रोटी और दो खाने वाले, वो अलग चीज़ है, इसलिए दोनों चीज़ों में जब आप रेशियो में आप इसको देखते हो, आप fraction के context में इसको देखते हैं, तो बिलकुल ही अलग और थालग है आगे देखते हैं, रेशियो का थोड़ा सा रेयकसर करें और देखते हैं, पूरा दिमाग में उतारते हैं कि रेशियो अक्छली है क्या है, यह देखो बचे, हमने compares भी किये हैं, और compare के बाद यह सारा चीज जो है आपके पास आ गया, compare में क्या करें आपको, मुझे बताए हैं कि यह five of boys हैं आपकी class में, और three girls हैं, हमें कह रहा है sir कि इसको जरा compare करके बताओ, compare देखो पुझे, इसका ratio बनाना है, दो चीजों को compare किया, हलाए कि मैंने आपको बताया कि same kind, same चीजें हो, और same unitis हो, यहाँ पर आप कहेंगे sir एक तो boys है, एक girls है तो बिल्कुल opposite, opposite है लेकिन अगर सही से देखा जाए तो बटा boys का number actually है, number को हम girls के number से ratio बनाते है, तो number और number, digit और digit यह तो same चीज है, लिकना है तो boys है, लेकिन boys को represent कर रहा है यह number, और girls का representation 3 है यहाँ पर, हम क्या digit या आपका integer को integer के साथ compare करना है, ठीक है same kind है, same quality है सब, देखें ratio मतलब, अगर आप करते हैं boys is to girls, ऐसे, boys और girls का ratio क्या है, simple अभी लिखने का तरीका को समझाता हो और पढ़ने का तरीका इसका समझाता हो, बात में questions आ जाएंगे, बहुत easy है, लेकिन जब आपके दिमाह में पूरा यह basic is बठेगा है, हम करते है boys is to girls, means boys का number कितना है 5, is to, आप ऐस 1 by 2, उसको 1 is to 2 भी कर सकते है, वो ratio है, 5 is to 3, सबसे पहली नजर हमारे पास यह होनी चाहिए, जब हमारे पास कोई भी ratio है, इसका यह देखना चाहिए कहीं, अगर आपके पास common, highest common factor है, उसको cancel कर, जो cancelation है आप करते हो, अगर मेरे पास 5 by 10 होता है, मैं फटसी करता, 5, 1 is 5, 2 means 1 by 2, लेकिन यहां में जब मैंने देखा, 5 over 3 जो है बड़ा, इसमें 1 के बगेर कोई भी common, highest common factor नहीं है, जिसको मैं cancel कराता, 5 एक अलग चीज है, 3 एक अलग चीज है, जिसमें common, except 1, 1 के बगेर कुछ common नहीं, इसलिए यह सबसे simplest form है इसका, इसको हम फर्दर नहीं कर सकते है अब मतलब क्या है इसका, मतलब इसका है कि अगर आपके पास, मान लीजिए आपके पास, दस बच्चे हैं, total, और दस बच्चों में, 10 students आपके पास, इसको जियान दे दो, थोड़ सा जियान दे दो, यह थोड़ी सी कुछ चीज है जो आपको बहुत समझें, बहुत important है, ज अगर आपको कोई कह रहा है कि आपके class में sir, 10 बच्चे हैं, और ratio उनका है कि 5 is to 3, 5 is to 3 minus 5 by 3, यह हम आईसा भी कर सकते हैं, चला simple सा एक example ले लेते हैं, जो आपको समझा जाएगी, मान लीजिए यहाँ पे 2 is to 3 है, या 12 is to 1, या 2 is to 1 है, तो आप क्या कर सकते हैं, इसका ratio ब 7 होगा तो 2 is to 2 by 7, इसका मतलब यह जो part है, यह जो part दिखा रहा है, यह part है कि जितने भी आपके पास total strength of students, any class that is 10, इस 10 का यह 2 by 7th part है, और अगर मेरे पास girls is to boys कर ले, खाली यह भी देखना अभी मैं आगे नहीं जा रहा हूँ, खाली आपको समझाता हूं कि अच्छली ratio क फिर क्या क्या कर सकते हैं उसको आगे देखनेंगे आप, खाली ratio को पगड़ो अभी, girls to boys, पहले बिच्चे हमारे पास question था boys to girls, तो यह बना, आप क्या करेंगे हम girls to boys, तो पहले आप girls की बात है तो girls का वाला मसला ली आप, girls कितने हमारे पास, यह two is to seven का अलग, और यहां देखते हैं चलें इस question में ले ले लेते हमारे पास पहले ही था, girls to boys, girls mean girls के three is to boys, boys means five, यह अगर आप देखा जाये तो इस cycle में भी आप लिख सकते हैं, this is three by five, क्या यही ratio रहेगा अगर हम boys to girls करेंगे, boys to girls, अब पहले तो girls की बात थी, फिर हम girls को boys के साथ compare कर रहे हैं, इस second part में आप मैंने उल्टा लिख दिया, boys to girls, अब लड़कों को आप compare करते हो with the number of girls, तो क्या होगा, boys को देख लो, boys कितने आपके पास five, और girls को देखो, आपके पास three है, तो यहाँ three is to five, यहाँ five is to three, क्या ही सैम चीज है, क्या हम कभी आईसा कर सकते हैं, हम लिखेंगे, ब बराबर है five is to three के, क्या ऐसा होगा कभी, बिलकुल नहीं होगा बच्चे, यह अलग चीज है, यह अलग अलग रिशू है, हम आपको समझा जेंगे, यह ऐसा क्यों नहीं है, थोड़ा सा देखो आप, हमारे पास boys और girls का मस्सला ही है, three to five, five is to three, हम क्या इस चीज को बराबर लिख सकते हैं, जैसे आपने classic सही किया, जैसे आप करते है, two plus three to three plus two हमने देखा था, सहम है, हमने सर और एक चीज भी देखी थी, two into three is equal to three into two, two plus three five, बराबर है, वह कोई परेशान ही नहीं है, हमारे पास, two three is are six, two three is are, कोई परेशान ही नहीं है, क्या यहां भी हम कर सकते है three is to five is equal to five is to three, बिल्कुल नहीं करेगे बचा, यह अलग चीज है, और यह अलग चीज है, यह बाइस को हम गिर्लिस के साथ, यहां गिर्लिस्ट बाइस, इसका मतलब है कि आप अगर पांच चीजे हैं, उसमें दो अलग चीजे हैं, मान लिजे, पांच पैनल्स हैं और दो प पैनल्स हैं और तीन क्या है फिर, पैन होगे और पहले वाली साचेशन में हम पैनल्स जादा और वो कम, दूशरी साचेशन में यह चीज अलग दिखाता है उस चीज को, हम आगे करते हैं कि अभी आप इस चीज में नहीं, इस चीज को नहीं रिस्स करते हैं, चलो प्याले देखते हैं यह चीज, कि वो हमारे कॉस्टन में आ जाएंगे हम कॉस्टन में, इसको स्ट्रांग कर लो, हमारे पास अभी रिस्स बनाने के क्या तरीक हैं, नमबर वन, आपने देखा होगा बड़ा, आपके स्क्रीन में आता होगा कि यह देखो, सर ने कई शकले बनाए, ज यह शकले बना रहा है, फिगर बना रहा है, ति बड़ा देखो, इसमें भी हम देख सकते हैं कि ratio का चीज है, ratio हमारे पास है, आप देखते हैं कितनी किसम की चीजे हमारे पास, कितनी किसम की figure, geometric figure हमें मिल रही है, मुझे लग रहा है, यह triangle है, ठीक है, एक किसम का हो गया, य यह आपके पास rectangle भी अलग चीज है, यह फिर triangle आया है, छोड़ दो, यह square है, और यह बिड़ा आपके पास circle है, फिर circle, फिर rectangle, फिर triangle, फिर triangle अब यहां फिर आपके दिमाग में question rise हुआ आया होगा कि यह चीज कि sir triangle तो अलग एक चीज है square अलग चीज है और यह sir circle अलग चीज है आप क्या compare कर रहे है दिखे पड़े यहां भी वही बात है मैं circle और triangle को compare नहीं करूगा मैं आपको बताता हूं question जिसको ratio हम आगे मुझे बताईए ratio of triangles to rectangles चलो करते है rectangle actually यह क्या है कि हम कहेंगे ratio of number of triangles हम number को कर रहे हैं किनके साथ number of rectangles के साथ number means आप पहले count कर लो हमारे पास कितने triangles हैं और how many are rectangles दियर उनके number को actually आप ratio करते हो आप figure को इसकी शकलों को आप compare नहीं करते हो हम करते हैं compare भी numbers को कितने हैं जब आपने कहा ratio of number of triangles बताओ sir तो हम देखेंगे trangles हमारे पास कितने हैं sir, trangles को देखते हैं बढ़ा एक 1 और 2 और कोहीं मिलती है हाँ 3 है तो पहला जो नाम है वो trangles का है तो हम लिखेंगे 3 is to ratio का sign आपके पास है और दूसरा हमारे पास क्या है किस का हम कह रहे है रेक्टेंगल आपके पास 1 और 2 आपके पास this is 3 is to 2 अगर कोई कहता है आपको sir number of circles to number of triangles बताओ sir क्या answer वही रहेगा नहीं आप देखते है number of circles circle कितने हमारे पास है 1 or 1 2 2 circle is to number of triangles आपके पास कितने है 1 2 or 3 यह अलक्ची इस रिप्रेजेंट कर रहा है यह अलक्ची इस रिप्रेजेंट कर रहा है